हेलो, नमस्ते बच्चों। आज हम हिंदी व्याकरण में पाठ दस विशेषण पढ़ेंगे। विशेषण आपने पहले से भी कर रखा है, फर्स्ट में, सेकंड में, थर्ड में, तो आप बच्चों को पता होनी चाहिए विशेषण की परिभाषा। अब हम पढ़ेंगे, देखिए, पढ़िए और समझिए। अनिल एक लंबा लड़का है। बहुत सारे शब्द हैं जो रंगीन किए हुए हैं, लाल रंग से लिखे हुए हैं, नीले रंग से लिखे हुए हैं, तो इन शब्दों को हम देखें। अनिल एक लंबा लड़का है, यानी कि लड़का जो है अनिल, अनिल संज्ञा है और लंबा क्या है, उसकी विशेषता है। तो लंबा को हमने अंडरलाइन भी करके दिखाया, यानी कि ये इसकी विशेषता है। वह काला कोट पहनता है, काला उसका रंग है बताया, और सफेद टोपी पहनता है, लगाता है। वह विद्यालय का सबसे अच्छा छात्र है और वह सुबह मौसमी का थोड़ा सा जूस पीता है। आप कहेंगे थोड़ा सा क्यों है, मैं बताऊंगी कि ये अंडरलाइन जो वर्ड्स हैं इनकी विशेषता बता रहे हैं और किस प्रकार की विशेषता है वो हम इस पाठ में पढ़ेंगे। ऊपर दिए गए अनुच्छेद में लंबा शब्द लड़के की, काला शब्द कोट की, सफेद शब्द टोपी की, सबसे अच्छा शब्द छात्र की और थोड़ा सा जूस शब्द की विशेषता का गुण बता रहे हैं। अतः यह विशेषण है। अतः हम कह सकते हैं, अब हम ये विशेषण की परिभाषा को अच्छी तरह से याद करेंगे। जो शब्द संज्ञा तथा सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं, चाहे वो संज्ञा हो या सर्वनाम। सर्वनाम की परिभाषा भी पता है, जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होते हैं। तो अब वहां पर नाम ना देखकर वह लंबा है तो यानी कि लड़का नहीं बताया, उसका नाम भी नहीं बताया, वह लिखा है तो वह लंबा है, तो लंबा विशेषता हो गई। तो यानी कि संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताएंगे उन्हें विशेषण कहते हैं। ईमानदार किसान शब्द समूहों में अच्छा शब्द लड़के की तथा ईमानदार शब्द किसान की विशेषता बता रहे हैं, अतः लड़का तथा किसान विशेष्य हैं। जो शब्द जिसकी विशेषता बताते हैं ना, वो विशेष्य होता है। जैसे यहाँ पर पढ़ा आपने पहला वाक्य, अनिल एक लंबा लड़का है। अब ये संज्ञा भी हो गया, किसकी विशेषता बता रहे हैं? अनिल की। अनिल क्या हो गया? विशेष्य। विशेषण के कितने भेद हैं पढ़ेंगे। विशेषण निम्नलिखित चार प्रकार के होते हैं। नंबर एक गुणवाचक विशेषण, नंबर दो परिमाणवाचक विशेषण, नंबर तीन संख्यावाचक विशेषण, नंबर चार सार्वनामिक विशेषण। अब इन चारों गुणों के बारे में पढ़ेंगे कि ये क्या होते हैं। गुणवाचक विशेषण, जो शब्द संज्ञा तथा सर्वनाम के गुण, दोष, अवस्था, आकार आदि को बताते हैं उन्हें गुणवाचक विशेषण कहते हैं। रोहन गरीब किसान है।
रोहन कैसा है? गरीब है। गरीब क्या बताया? इसका अवस्था बताई, गुण या दोष नहीं बताया। गोपी बूढ़ा है, ये भी इसकी अवस्था है। तो उपर्युक्त वाक्य में गरीब शब्द किसान की तथा बूढ़ा शब्द गोपी के गुण बता रहे हैं, अतः गरीब तथा बूढ़ा गुणवाचक विशेषण है। अब हम पढ़ेंगे कि गुणवाचक विशेषण किस प्रकार के होते हैं, जैसे गुण, रंग रूप, अवस्था, आकार, स्वाद, काल। गुण क्या होते हैं? अच्छा, बुरा, भला, भोला, चतुर, मूर्ख, विद्वान, वीर आदि। रंग रूप क्या होता है? गोरा, काला, हरा, सांवला, गुलाबी, कोई भी रंग बताए जाएँ। अवस्था क्या होती है? युवा यानी कि जवान, बूढ़ा, स्वस्थ, बीमार, कमजोर आदि। आकार क्या होते हैं? गोल, चौकोर, जो आपको पता है कि कैसे आकार होते हैं। स्वाद कैसे होते हैं? खट्टे, मीठे, तीखे, नमकीन, कड़वे आदि। काल क्या होते हैं? समय, जैसे नया, पुराना, आधुनिक, प्राचीन आदि। ठीक है, ये सारे गुण हैं, तो गुणवाचक विशेषण हो गए। परिमाणवाचक, जो शब्द संज्ञा तथा सर्वनाम की मात्रा का तथा माप तोल का बोध कराते हैं उन्हें परिमाण वाचक विशेषण कहते हैं, यानी कि नाप तोल। कोई भी, जैसे हमने किलो के हिसाब से ली खरीदा, कोई लीटर के हिसाब से खरीदा, यानी कि जो क्वांटिटी के हिसाब से हम कोई भी चीज खरीदते हैं और उसका बताते हैं कि कितने किलो। आलू तो संज्ञा हो गई, अब कितने खरीदे? दो किलो। मैंने बाजार से दो किलो आलू खरीदे। सोनी ने एक लीटर दूध खरीदा। उपर्युक्त वाक्यों में दो किलो आलू तथा एक लीटर दूध की मात्रा बता रहे हैं, अतः दो किलो व एक लीटर परिमाणवाचक विशेषण है। परिमाण क्या होता है? नापतोल। संख्यावाचक, संख्या से आप समझ रहे हैं ना कि कोई भी हम संख्या बता देंगे तो वो, अब इसकी दो किलो तो बताई है, लेकिन ये तोल में आ गया, ठीक है, लीटर भी नापने में आ गया, तो एक, एक और दो तो जो है संख्या है, लेकिन ये परिमाण में आ गया, ठीक है, ये ध्यान रखना है। जो शब्द संज्ञा की या सर्वनाम की संख्या का बोध कराते हैं उन्हें संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। जैसे पेड़ पर दो चिड़िया बैठी हैं, अब यहाँ दो चिड़िया हैं, ठीक है। अंकुर कक्षा में प्रथम आया है, फर्स्ट आया, ये नापतोल नहीं है, यहाँ इनकी संख्या है। उपर्युक्त वाक्यों में दो चिड़ियों की तथा प्रथम अंकुर की संख्या बता रहे हैं, अतः दो तथा प्रथम संख्यावाचक विशेषण है, जिनमें इनमें भी संख्या आई है, लेकिन ये किसमें है? नाप तोल के साथ आई है। कई बच्चे ये गलती करते हैं, दो लिखा है तो हम इसको संख्यावाचक लिखते हैं, गलत हो जाएगा। सार्वनामिक विशेषण, जो शब्द संज्ञा शब्द संज्ञा से पहले आकर उसकी विशेषता बताते हैं, उन्हें सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। जैसे विद्यालय की बताई, यह विद्यालय बहुत बड़ा है। अब यह विद्यालय क्या है? अब कहेंगे यह बोला। अब हमने ये संज्ञा, विद्यालय संज्ञा तो है, साथ में यह लग गया, ये सर्वनाम नहीं होगा, ठीक है? मैं यहाँ पढ़ने जाता हूँ, विद्यालय तो नहीं बोला ना फिर साथ में। तो जो शब्द सर्वनाम शब्द संज्ञा से पहले आकर, ये सर्वनाम है, संज्ञा से पहले आ गया, तो इसलिए ये सार्वनामिक विशेषण हो गया। अब यहाँ चिड़िया संज्ञा है, अब साथ में सर्वनाम भी आ गया, तो ये संज्ञा से पहले क्या आ गया? सर्वनाम शब्द। वे चिड़िया हैं, इसलिए सार्वनामिक। सर्वनाम जो पहले आ जाएगा संज्ञा से, वो सार्वनामिक विशेषण कहलाएँगे। उपर्युक्त शब्द यह है तथा वे सर्वनाम है, जो संज्ञा शब्दों से पहले लगाकर इनकी विशेषता बता रहे हैं, अतः यह तथा वे सार्वनामिक विशेषण है। अब हम इसका अभ्यास कार्य करेंगे। क्या पढ़ा आपने? विशेषण संज्ञा तथा सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपने। विशेषण जिन शब्दों की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेष्य कहते हैं। जिन शब्दों की विशेषता बताएँगे, अब आप कहेंगे कंफ्यूज हो जाते हैं बच्चे विशेषण और विशेष्य में, तो इसलिए विशेष्य ध्यान रखना है। विशेषण क्या होता है? जिन शब्दों की विशेषता बताते हैं। विशेषण के चार भेद होते हैं, वो आपको मैंने समझा दिए, गुणवाचक, परिमाणवाचक, संख्यावाचक तथा सार्वनामिक। सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाना है। विशेषण किसकी विशेषता बताते हैं? संज्ञा की, सर्वनाम की या दोनों की? दोनों की बताते हैं, संज्ञा की या सर्वनाम की। विशेषण जिनकी विशेषता बताते हैं उन्हें क्या कहते हैं? विशेष्य। पढ़ा था ना अभी, जिनकी विशेषता बताई जाए वो विशेष्य। विशेषण तो यहाँ दिया ही है, क्रिया विशेषण नहीं पढ़ा हमने अभी। निम्न में गुणवाचक विशेषण का उदाहरण बताओ। चौकोर, अच्छा, इसका गुण क्या है? अच्छा, ठीक है, तो ये अच्छा है। निम्नलिखित वाक्यों में से विशेषण तथा विशेष्य शब्द छांट कर लिखिए। वाक्य यहाँ दिया गया है, विशेषण लिखना है, फिर उसका विशेष्य। रामू का काला घोड़ा दौड़ता है, काला क्या है? विशेषण। और किसकी विशेषता बता रहा है? घोड़ा की, तो ये घोड़ा क्या हो गया? विशेष्य। लोमड़ी चालाक होती है, चालाक क्या है? विशेषण। और किसकी विशेषता बताई है? लोमड़ी की, तो लोमड़ी क्या हो गया? विशेष्य।
रोहन ने दो सेब खरीदे। दो क्या है? विशेषण। संख्यावाचक विशेषण है। और किसकी विशेषता बता रहे हैं? सेब की। लड़का नहीं लिखेंगे। अब यहाँ देखो, घोड़ा, लोमड़ी, सेब। अब ये कहेंगे तो संज्ञा है, पर विशेषता बता रहे हैं ना इसकी तो इसलिए ये विशेष्य कहलाए, ठीक है? निम्नलिखित वाक्यों में विशेषण शब्दों को रेखांकित कीजिए व उनके भेद लिखिए। अब वाक्य दिया गया है, उन पुस्तकों को मेज पर रख दो। पुस्तक क्या है? विशेषण। हमने रेखांकित कर दिया। अब भे, भेद लिखना है उन। अब यहाँ पर कितनी है नहीं पता, तो ये क्या है? परिमाणवाचक। मेरी फ्रॉक काली है। फ्रॉक क्या है? नहीं, सॉरी, संज्ञा को नहीं सर करना, काली, काली को विशेषण को रेखांकित करना है। और मेरी क्या है? तो ये कौन सा है? सार्वनामिक। मेरी, आपकी, किसकी, सार्वनामिक भेद। हम सब भारतीय हैं। भारतीय क्या है? विशेषण। और हम सब सार्वनामिक। ये इसके भेद हैं, ठीक है बच्चों। तो आपने एक तो विशेषण की परिभाषा लिखनी है कि विशेषण किसे कहते हैं, ये पढ़ना है पूरा पाठ, और ये आप अपनी बुक में कर लेंगे, ठीक है। Okay, bye.